Hello student, how are you? उम्मीद करता हूं कि आप सब बेहतर होंगे, अच्छे से होंगे। स्टूडेंट, कल की वीडियो में हम लोगों ने BSc third year metric space में METRIC SPACE के कॉन्सेप्ट्स और डेफिनेशन को देखा था। आज नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को देखते हैं, distance between two sets, diameter of a set. मतलब क्या है कि या तो डिस्टेंस बिटवीन टू सेट्स कह सकते हैं या कह सकते हैं diameter ऑफ अ सेट। ध्यान देना, डिस्टेंस की चर्चा हम लोग कल METRIC SPACE में इसके कॉन्सेप्ट में कर चुके हैं। अगर इसको समझना चाहें तो हम समझ सकते हैं, मान के चलते हैं कि XD कोई METRIC SPACE का सेट है, ठीक ना, be a metric space, be a metric space, और मान के चलते हैं कि कैपिटल ए मान लेते हैं कि कोई भी नॉन एम्प्टी सेट है। क्या है? कोई नॉन एम्प्टी सेट है, ये हम मान के चल रहे हैं, ऐसा है। तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, और ये नॉन एम्प्टी सेट क्या है, सबसेट है किसी non empty set capital X का। तो अगर हम diameter के सेंस में बात करें इस कैपिटल ए को, तो it can be denoted as diameter of A, del A है ना, del A is defined as, is defined as या डिफाइंड बाय, तो जो diameter ऑफ ए डिफाइंड होगा, diameter of A equal to के साथ सुप्रीमम, बहुत ध्यान से समझना, मैथमेटिकल है, supremum diameter of two points x Y, या कह सकते हैं distance between two points x Y. इसका मतलब ये जो दोनों पॉइंट्स हैं ये बिलोंग करेंगे कहां पर, जो non empty set capital A लिया था यहां पे बिलोंग करने वाले हैं। तो इसी को हम डिफाइन करेंगे, क्या कहेंगे कि ये डिस्टेंस बिटवीन टू सेट्स को बताएगा या diameter ऑफ सेट को बताएगा। अगर हम बात करें इसी को अल्टरनेट करके समझने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा कि और क्या इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो लिख सकते हो इसको नेक्स्ट में लिख सकते हो कि the distance between, the distance between, बहुत आराम से नोट बनाते चलो, two non empty set, two non empty set, the distance between two non empty set या subset of capital A and capital B, है ना, capital A and capital B. यहां से थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा, अब दिखाई दे रहा होगा। The distance between two non empty set कैसा होना चाहिए, दोनों के दोनों सेट नॉन एम्प्टी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, subset of capital A and capital B of a metric Of a metric space capital X is defined by, इसको भी मैथमेटिकली कैसे डिफाइन कर सकते हो कि T of A B equal to के साथ ये केस हो जाएगा इन्फिमम का, और इसको लिख सकते हैं मेट्रिक या distance between two point D X Y such that, जिसमें यक्स जो है ये बिलोंग करता है किससे, कैपिटल ए से पहला पॉइंट, और ये जो दोनों पॉइंट वाई है दूसरा पॉइंट ये बिलोंग करेगा किससे, बी से। इसमें क्या था कि यक्स वाई दोनों के दोनों किसमें बिलोंग कर रहे थे, कैपिटल ए में, तो diameter of ए डिफाइंड था। अगर इसमें हम सबसेट के केस में देखेंगे तो ये केस हो जाएगा a metric of A B equal to infimum, है ना, इन्फिमम ऑफ ये दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, जिसमें एक कंडीशन है कि यक्स कैपिटल ए में बिलोंग करेगा और वाई कहां पे बिलोंग करेगा, कैपिटल बी में। तो ये दोनों केस हमारा हो जाएगा डिस्टेंस बिटवीन टू सेट, या कह सकते हैं diameter of a set. Pause the video, note it down, screenshot ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। ओके, तो आगे हम देखते हैं कुछ नोटेबल पॉइंट्स हैं, कुछ नोटेबल पॉइंट्स हैं, इनको देख लेते हैं। जैसे नोटेबल पॉइंट्स में हम समझने का प्रयास करेंगे। पहला नोट तो ये देख लो कि जो डायामीटर ऑफ अ सेट है ना, इसको समझो, डायामीटर ऑफ अ सेट है ना, वो क्या होगा, is always, is always non negative, is always non negative. अब कुछ लोगों को समझ में आ रहा होगा कि क्यों नॉन निगेटिव, क्योंकि डायामीटर क्या है, लेंथ मेजर करेगा, लेंथ कैसा मेजर करेगा, दो पॉइंट्स के बीच में मेजर करेगा, और जब लेंथ मेजर करेगा तो लेंथ जो होता है कभी निगेटिव नहीं होता, तो क्या होगा, नॉन निगेटिव। ये कंडीशन पहली कंडीशन होगी। दूसरी कंडीशन क्या हो जाएगा, जो डायामीटर है, द डायामीटर, ये एक नंबर दो नंबर में पूछा जाता है universities एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायामीटर ऑफ एम्प्टी सेट। ध्यान देना, अब तक हम पढ़ रहे थे कि नॉन एम्प्टी, लेकिन जब डायमीटर ऑफ एम्प्टी सेट पूछेगा तो इस क्या हो जाएगा, माइनस इन्फिनिटी। वाइबा में पूछा जाता है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। The diameter of in metric space empty set, और अभी तक नॉन एम्प्टी, नॉन एम्प्टी का मतलब कुछ ना कुछ सेट के एलिमेंट को कंटेन करेगा, लेकिन जब एम्प्टी सेट की बात करेंगे तो जाहिर सी बात है एम्प्टी होगा, तो कोई भी सेट, तो इसका मतलब इसकी जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, माइनस इन्फिनिटी। तीसरा केस देख लो, तीसरा केस जो इंपॉर्टेंट नोटेबल है कि a set capital A is said to be is said to be bounded. ये बाउंडेड कब कहा जाएगा? जब जो diameter of ए पॉइंट है ये लेस देन किससे हो जाए, इन्फिनिटी से। ये सारे के सारे कंडीशंस आप लोगों को याद में रखना है। चौथी कंडीशन, चौथा नोट देख लो, इंपॉर्टेंट नोट की सीरीज चल रही है। अगर हम मान लेते हैं कि कैपिटल ए क्या है, एक क्लोज्ड स्फीयर है। कैपिटल ए क्या है, एक क्लोज स्फीयर है जिसका रेडियस क्या गिवन है, आर गिवन है। इसका मतलब जो होगा, जो diameter ऑफ ए होगा, it can be written as क्या हो जाएगा, टू आर, टू आर यहाँ पे दिखाई दे रहा है two R, diameter of A क्या होगा, टू आर। तो ये कंडीशन है। Next condition, fifth condition, fifth note में समझ लो कि अगर कहीं पे लिखा है कि diameter ऑफ एक्स ए, इसका मतलब हो जाएगा एक पॉइंट है और ए क्या है, सेट है, तो इसका मतलब जो वैल्यू होगा जीरो होगा। लेकिन कब जीरो होगा, जब जो यक्स है ये बिलोंग करेगा कैपिटल ए से। समझते हुए चलना है। नेक्स्ट पॉइंट में देख लो कि सिक्स्थ नोट, ये सब इंपॉर्टेंट है, एक नंबर या वाइवा के एग्जाम में पूछा जा सकता है या इंपॉर्टेंट है अदर competitive examination के लिए। तो आप higher order mathematics जब पढ़ने लगोगे तो वहां पर भी ये काम देगा, है ना। जैसे यही मैट्रिक आगे चल के एमएससी में टोपोलॉजिकल में बनेगा तो ये यहाँ पे काम देगा। इन कॉन्सेप्ट को इसलिए समझते चलो। कंडीशन है कि अगर डी ऑफ ए बी लिखा है, है ना, तो इक्वल टू ये जीरो लिख सकते हो, लेकिन एक कंडीशन में, कंडीशन क्या है कि ए इंटरसेक्शन बी ये कभी भी फाई नहीं होना चाहिए। मतलब क्या है कि नॉन एम्प्टी नहीं होना चाहिए, तब तो ये वैल्यू आप लिख सकते हो। तो समझ में आई बात, इतनी बात। अगर हम एक नोट और दे दें, इंपॉर्टेंट नोट दें, तो इसको लिख सकते हो the distance, next note, note भी करते चलो, the distance of set capital A and empty set is infinite. इसका मतलब, इसका मतलब मैट्रिक ऑफ ए फाई, इसका वैल्यू पूछेगा तो इसका वैल्यू भी क्या होगा, इन्फानाइट, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट notes हैं, पांच सात पॉइंट हैं, है ना, तो इनको समझते चलो, रिमाइंड कर लो, नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। Pause the video, note it down, screenshot ले लो, देन आगे बढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझेंगे और देखेंगे। नेक्स्ट क्या है कि एक थ्योरम इंपॉर्टेंट लेते हैं और उसको प्रूव करते हैं। थ्योरम क्या कह रहा है, let capital X D be a metric space, be a metric space and let X Y Z, ये तीन पॉइंट हैं, X Y Z be any three point, three point of non empty set capital X, then, then proof क्या करना है, ध्यान दो, then metric of X Y D X Y is greater than or equal to mod of D X Z minus time के साथ डी जेड वाई, ठीक, मॉड क्लोज हो जाएगा। तो ये अब थोड़ा सा दिखाई दे रहा होगा, ये हमको प्रूफ करना है। कंडीशन देख लो कि लेट XD, ये कंडीशन हो जाएगा कि बी ए METRIC SPACE है, है ना, एंड लेट एक्स वाई जेड, ये तीन पॉइंट्स हैं, एक्स वाई जेड क्या हो जाएगा, तीन पॉइंट हैं, be any three points of capital X, then proof करना है कि D X Y is greater than or equal to D X Z minus D Z Y, किसके कंडीशन के साथ में, मॉड के साथ में। तो प्रूफ देखते हैं इसका, है ना, यहाँ से प्रूफ देखेंगे और फिर आगे बढ़ते हैं, राइट। ध्यान दो क्या कह रहा है प्रूफ में। हम जानते हैं कि by the definition of, by the definition of metric space, by the definition of metric space we have, metric space की डेफिनेशन हम लोगों ने पढ़ा है, क्या पढ़ा है, तो इसको लिखा जा सकता है D X Z less than or equal to क्या, कल हमने बताया है पहले वीडियो में, D X Y plus D Y Z, है ना, और ये क्या है, ट्रिंगल इनइक्वालिटी से रिलेटेड है। It can be written as D X Y plus D Z Y. किस प्रॉपर्टी से इसको लिख रहे हैं, तो बता दो कि किस प्रॉपर्टी से लिख रहे हैं, ये भी कल हमने चारों प्रॉपर्टी में बताया था, सिमेट्रिक प्रॉपर्टी से, है ना, सिमेट्रिक प्रॉपर्टी से हम इसको लिख सकते हैं। और अगर ऐसा है तो it can be written as implies and implies that D X Z minus D Z Y, और कंडीशन क्या है, less than or equal to D X Y, मतलब ये एक्स जेड और ये जेड वाई और less than or equal to D X Y, इसको मान लेते हैं केस नंबर फर्स्ट। और अगर ऐसा है तो हम लिख सकते हैं बाय METRIC SPACE की फोर्थ प्रॉपर्टी, कल वाली वीडियो देखो, फोर्थ प्रॉपर्टी हमने बताया है, फोर्थ प्रॉपर्टी क्या बताया था, D Z Y is less than or equal to D X Z plus time के साथ डी एक्स वाई। इसको हम क्या कहते हैं, फोर्थ प्रॉपर्टी ट्रिंगल इनइक्वालिटी भी कहते हैं। It can be written as in the form of D X Z plus D X Y. क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि इस केस को क्या लिख सकते हो, D X Z symmetric property से इक्वल टू डी जेड एक्स, इसको तो लिख ही सकते हो। तो इसको भी लिख सकते हो D कंडीशन में z y minus d x z ये क्या हो जाएगा? Less than or equal to किससे? डी एक्स वाई इसको मान लेते हैं केस नंबर सेकंड। समझ में आई बात? इसमें METRIC SPACE की फोर्थ प्रॉपर्टी, कल वाली वीडियो देखना, हमने चारों प्रॉपर्टी बताया है और उसी को अप्लाई कर रहे हैं। ट्रिंगल इनइक्वालिटी की प्रॉपर्टी इसको अप्लाई कर रहे हैं। हमको प्रूफ करना है d x y is greater than or equal to module of d x z minus d z y. इसका क्या मतलब है कि इसमें निगेटिव या पॉजिटिव पॉजिटिव ही माना जाएगा, क्योंकि ये क्या है, सुप्रीमम या क्या कह सकते हैं, या मॉडुलस का केस है। तो इस केस में हम क्या करते हैं, अगले क्योंकि स्थान नहीं है तो क्या करते हैं, pause the video, note it down, screenshot ले लो, फिर अगले पेज पे हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, अब इन दोनों इक्वेशन को ध्यान में रखो, पहले इक्वेशन और दूसरे इक्वेशन का यूज करके हम इसको प्रूफ करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाई, लिखेंगे from, from equation first and second we get that, पहले और दूसरे इक्वेशन को अगर हम यूज करते हैं तो क्या पाते हैं, d x y is greater than or equal to module of d x z minus d z y, और यही हमको क्या करना था, प्रूफ करना था, ठीक ना। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा, यही हमको प्रूफ भी करना था। तो इस प्रकार से हम पहले और दूसरे इक्वेशन को कंक्लूड करते हैं, this x y is greater than or equal to d x z minus d z y, और इसमें सिमेट्रिक और ट्रिंगल इनइक्वालिटी प्रॉपर्टी का हमने यूज किया है। कल वाली वीडियो आप लोग देख लो, चारों प्रॉपर्टी METRIC SPACE का समझ जाओगे, ठीक ना। तो इसको नोट कर लो, फिर आगे हम बढ़ते हैं। तो इस तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और इसी पर METRIC SPACE पर ही नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। थियरम है कि इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये भी थियरम है, कुछ थियरम कर लेते हैं उसके बाद क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट थियरम क्या कह रहा है, कह रहे हैं कि लेट, बहुत इंपॉर्टेंट थियरम है, x one d one and x two d two, दो METRIC SPACE है, be any two metric, two metric space defined by, दो METRIC SPACE है और ये कह रहे हैं कि इस तरीके से डिफाइंड है। डिफाइंड कैसे है, यक्स वन यक्स टू है ना, वाई वन वाई टू का METRIC SPACE या डिस्टेंस इक्वल टू, यही हमको प्रूफ भी करना होगा, अंडर रूट टाइम के साथ में यह है डी वन स्क्वायर और कंडीशन क्या है, x one y one plus time के साथ डी टू स्क्वायर और ये क्या है एक्स टू और वाई टू, है ना। इसमें कुछ केस है, whereas X one Y one, X one Y one ये बिलोंग करेगा non empty set capital X one and X two Y two ये बिलोंग करेगा कैपिटल एक्स टू। क्या करना है, तो show that, show that D is, D is metric space, metric space for X one cross x two. ये कुछ कल हमने पहले वाले वीडियो में डिस्कस किया था, कार्टेशियन प्रोडक्ट जैसा है, इसको हमको शो करना है। तो ये हमारा थ्योरम का स्टेटमेंट है। थ्योरम का स्टेटमेंट एक बार फिर से समझ लेंगे कि कह रहा है कि एक्स वन डी वन ये केस है और एक्स टू डी टू ये केस है। टू METRIC SPACES हैं, है ना, डिफाइंड एज, इस तरीके से डिफाइंड है, जहां पर एक्स वन वाई वन ये एक्स वन से बिलोंग करता है नॉन एम्प्टी सेट से और x to Y to belong करता है एक्स टू से। तो शो करना है कि ये जो METRIC SPACE है x one cross x two के लिए वैलिड है। तो क्या करेंगे, इसको नोट करेंगे, क्योंकि स्थान नहीं अगले पेज में हम इसको प्रूफ करते हैं। Pause video, noted down, screenshot ले लो। ओके, चलो भाई, अब आगे हम समझते हैं और थ्योरम को देखते हैं। थ्योरम का स्टेटमेंट आप लोगों ने नोट ही कर लिया होगा, तो इसका प्रूफ देखते हैं। प्रूफ क्या है, प्रूफ बहुत आराम से समझेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ तो METRIC SPACE क्लियर हो जाएगा। हम जानते हैं कि एक्स वन, और लिखने का तरीका भी सीखो, D one and x two D two, है ना, x one D one and x two D two ये क्या है, are two metric space, are two metric space. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है बाय डेफिनेशन, बाय डेफिनेशन किससे, METRIC SPACE के, तो we have, हमको क्या क्या मिलता है ये समझ लेते हैं। पहला केस हम क्या जानते हैं कि D one x one Y one ये greater than or equal to zero होगा, और इसमें D two x two Y two ये greater than or equal to zero होगा। दूसरा METRIC SPACE का केस क्या होगा, डी वन बोलो x one Y one equal to के साथ D one Y one x one, ये किसका केस था, सिमेट्रिक का, और चूंकि डी टू का केस है तो इसको लिखेंगे D two x two Y two equal to D two Y two और एक्स टू, साथ में नोट भी करते चलेंगे, सिमेट्रिक का केस हो जाएगा, है ना। अच्छा, तो ये सिमेट्रिक का तीसरा केस क्या है, तीसरा केस हो जाएगा D one x one Y one equal to के साथ जीरो। इसका मतलब ये कब पॉसिबल होगा, जब x one equal to Y one होगा। और दूसरा केस क्या होगा, D two x two Y two equal to zero, ये कब होगा, जब x two equal to Y two हो जाएगा। चौथी प्रॉपर्टी हम लोग क्या जानते हैं, जिसको ट्रिंगल इनइक्वलिटी कहते हैं भाई।
तो D one x one y one है ना, less than or equal to, इसको लिखा जा सकता है D one x one z one plus time के साथ डी वन जेड वन और वाई वन। अभी डी वन का केस ये कैंसिल आउट हुआ है ना, अभी डी टू का केस बचा ही है, तो डी टू ट्रायंगल इनइक्वालिटी में कमा लगा दो, x two y two less than or equal to, ये कंडीशन लिख सकते हो D two x two z two plus time के साथ D two z two y two. तो ये चार प्रॉपर्टीज हैं और हमको क्या करना है METRIC SPACE से, to show that, to show that D of x one y one और दूसरे ब्रैकेट में x two y two equal to के साथ, ये जब भी एग्जाम में पूछा जाएगा लॉन्ग आंसर में पूछा जाएगा, डी वन स्क्वायर के साथ x one y one plus time के साथ अंडर रूट में ही है D two square x two y two, ये प्रूफ करना है is a, is a metric space, is a metric space, right. तो ये कौन, ये तो हमने इनिशियल एक प्रोलॉग लिखा, एक भूमिका बनाया है ना, तो ये हमने प्रूफ के कंडीशन में लिखा है कि चारों METRIC SPACE की प्रॉपर्टी है और ये कंडीशन हमारे पास इस तरीके से है। तो कंडीशन क्या हो जाएगा, इसमें चारों कंडीशन हो गया। नेक्स्ट में देखते हैं प्रूफ में, pause video, note down, screenshot ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं केस क्या हो जाएगा। फर्स्ट केस, पहला केस क्या होगा इसमें देखते हैं। Since D one x one y one is greater than or equal to zero and second क्या है D two x two y two ये greater than or equal to zero. ये तो पहला केस हो गया है ना, पहले केस में हम बात कर रहे हैं। अब इसी को क्या लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो D one square x one y one is greater than or equal to zero and इसी को लिख भी सकते हो D two square x two y two is greater than or equal to zero. अच्छा, इन दोनों का सम अगर हम कर दें तो कोई दिक्कत है, D one square x one और वाई वन ये केस हो जाएगा प्लस टाइम के साथ डी टू स्क्वायर और ये आ जाएगा एक्स टू वाई टू, ये greater than or equal to zero. यहां तक ये केस कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसको अगर हम लिखना चाहें तो इस भाषा में भी लिख सकते हैं, क्योंकि गिवन है D of x one y one under root में, तो इसको लिख सकते हैं D one square x one y one plus time के साथ D two square x two और वाई टू। ये केस क्या है, greater than or equal to zero. इसका मतलब ये किसके इक्वल था, अगर ध्यान दो थ्योरम के जब हमने क्वेश्चन बताया था तो ये किसके इक्वल है, ये केस यहाँ पे D x one एक्स टू और वाई वन वाई टू के इक्वल है, है ना। तो इसको लिख भी सकते हो ऐसे, कोई दिक्कत नहीं। D of x one x two और ये केस हो जाएगा वाई वन वाई टू, ये हो जाएगा greater than or equal to zero और ये ब्रैकेट बंद। तो ये केस हमारा पहला था ए, और ये प्रूफ हो गया। पहली कंडीशन METRIC SPACE की प्रूफ है, है ना। अब बात करते हैं दूसरी कंडीशन की। दूसरी कंडीशन क्या है, सेकंड कंडीशन की। सेकंड कंडीशन में हम आर्डर बाय आर्डर भी चल सकते हैं और आर्डर बाय आर्डर नहीं चल सकते, मतलब कोई भी एक सेट उठाओ और उसमें से प्रूफ करो। तो इसमें देखते हैं बी कंडीशन अगर हम प्रूफ करें तो जानते हैं डी वन एक्स वन और वाई वन इक्वल टू क्या होता है, जीरो। इसका मतलब ये कब पॉसिबल होगा भाई, जब x one equal to y one होगा तभी तो पॉसिबल होगा। और दूसरा केस क्या है, D two x two y two equal to zero, ये कब पॉसिबल होगा, अरे भाई जब x two equal to y two होगा तभी तो पॉसिबल होगा। और अगर ऐसा है तो इसका मतलब है कि ये जो METRIC SPACE है एक्स वन एक्स टू और दूसरा वाई वन वाई टू, ये केस हो जाएगा जीरो, ठीक ना। तो अभी हम आगे देखते हैं, pause the video, note it down, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं, राइट। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, आगे इसके देखते जाते हैं क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, हर प्रॉपर्टी मेट्रिक अप्लाई करना है। तो इस कंडीशन में इसको भी लिख सकते हो ऐसे, कैसे, D one square x one y one plus D two square x two y two, है ना, इक्वल टू के साथ में जीरो। इसको अगर रूट हटाना चाहें तो क्या हम ऐसे नहीं लिख सकते, x one y one equal to zero, और इसको क्या ऐसे नहीं लिख सकते, x two y two equal to zero. अगर हम इंप्लाइज एंड इंप्लाइज दैट का केस लें तो ये हो जाएगा D one x one y one equal to zero. ये कब पॉसिबल है, x one equal to y one पे, और D two x two y two equal to zero, ये बोलो ये कब पॉसिबल है, जब x two equal to y two हो जाएगा। तो ये केस सिमेट्रिक का है, D two x two y two equal to zero, x two equal to y two, it can be written as x one x two equal to y one y two. तो ये केस हो गया। तीसरा केस देखते हैं, सी केस, जिसमें हम सिमेट्रिक को प्रूफ करने वाले हैं। तो सिमेट्रिक प्रॉपर्टी क्या करता है, D one x one y one equal to it can be written as D one y one x one. आगे बढ़ते हैं, D two x two y two, इसको लिख सकते हैं D two y two x two, बिल्कुल लिख सकते हो। और इसको अगर हम लिखना चाहें स्क्वायर के फॉर्म में तो बिल्कुल लिख सकते हो D one square x one y one equal to के साथ ये भी लिखा जा सकता है, अगर लिखना चाहें तो D one square y one x one, इसको भी लिख सकते हो ऐसे स्क्वायर फॉर्म में, D two square x two y two equal to D two square y two और एक्स टू। और अगर इसको हम सिमेट्रिक प्रॉपर्टी में इसको अरेंज करना चाहें तो it can be written as in the form of, इसको देखो डी वन का कंडीशन ये हो गया और डी टू का कंडीशन ये हो गया, तो हम डी वन और डी टू को दोनों को ऐड करेंगे तो लिखेंगे D one square x one Y one plus D two square, ये हो जाएगा एक्स टू और वाई टू, और ये केस इक्वल टू का होगा तो डी वन स्क्वायर, और ये केस अब वाई वन एक्स वन वाला तो Y one x one plus D two square, ये आ जाएगा वाई टू एक्स टू, है ना। क्या करेंगे, pause the video, note it down, फिर आगे पढ़ते हैं। ये केस ध्यान में रखना, इसी को अंडर रूट करेंगे आगे, तो इसको लिख सकते हैं ऐसे रूट फॉर्म में स्क्वायर को लिख सकते हो, तो इसे लिखेंगे D one square x one Y one plus D two square x two Y two, equal to के साथ अंडर रूट में ही होगा D one square Y one x one plus D two square Y two x two. It can be written as in the form of D one या डी टाइम के साथ ये क्या हो जाएगा एक्स वन एक्स टू और दूसरे ब्रैकेट में Y one Y two equal to के साथ डी टाइम के साथ इसको एक्स वन है तो इसको लिख सकते हैं वाई वन वाई टू और इसको लिख सकते हैं एक्स वन एक्स टू। अगर हम देखें तो D x Y equal to D Y x, ये कैसा है, सिमेट्रिक प्रॉपर्टी जैसा है, तो ये केस तीसरा प्रूफ हो गया, ठीक ना। चौथा कंडीशन क्या है, चौथा कंडीशन है ट्रिंगल इनइक्वलिटी का। तो चौथा कंडीशन हम ट्रिंगल इनइक्वलिटी के लिए देखते हैं। ट्रिंगल इनइक्वलिटी मानना पड़ेगा कि एक्स वन वाई वन तो है ही, हमको जेड वन की भी कंडीशन लेनी पड़ेगी, तो मान के चलते हैं let x one x two Y one Y two और जेड वन जेड टू, ये बिलोंग करता है किससे, x one cross x two से। इसका मतलब अगर हम लिखना चाहें तो D x Y it can be written as in the form of D one square x one Y one plus D two square x two Y two. ये केस जो होगा डी एक्स वाई, ये देखो less than or equal to किसके होगा, अब इसको ध्यान से देखना, हम लिखने चल रहे हैं, बहुत ध्यान से देखते चलना, अंडर रूट टाइम के साथ में D one x one Z one plus D one Z one Y one. समझ में आया कि कहाँ से आ रहा है, क्योंकि ट्रिंगल इक्वलिटी है तो इसके लिए हमने पहला कंडीशन लिखा plus D two x two Z two plus ये कंडीशन हो जाएगा यहाँ पे D two Z two Y two, है ना, ये कंडीशन। और ये टोटल, ये पूरा पैकेट जो है, ये जैसे होल स्क्वायर था, ये भी पूरा पैकेट क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर दिखाई दे रहा है, यहाँ से ये केस हो जाएगा, होल स्क्वायर का केस हो जाएगा। तो इसको हम कह सकते हैं शॉर्ट में अगर लिखना चाहो तो ये क्या हो जाएगा, ट्रिंगल इनइक्वलिटी का केस हो जाएगा, right. Pause the video, note it down, screenshot ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहां से इस वाले को अब हम रूट हटाएंगे, तो ध्यान देना यहाँ से इसको रूट हटाने पर हमारे पास जो केस आता है वो क्या आ जाएगा, इसको लिख सकते हैं D one square less than or equal to की कंडीशन चली ही रही है, डी वन एक्स स्क्वायर ये आ जाएगा x one Z one plus D two square x two Z two, और रूट था तो हम इसको वन अपान टू लिख सकते हैं, कोई चेंजिंग नहीं, डी वन स्क्वायर और ये केस हो जाएगा Z one Z one Y one का स्क्वायर प्लस डी टू, ये हो जाएगा जेड टू वाई टू, और ये केस में स्क्वायर हो जाएगा, ये भी स्क्वायर और ये भी स्क्वायर है ना, और ये केस में डी वन स्क्वायर और डी टू स्क्वायर और पूरे का रूट में हो जाएगा। तो ये भी कंडीशन क्या लिख सकते हो, पूरे का होल अपान टू, यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, पूरे का होल अपान टू, यहाँ पे एक मिनट के लिए यहाँ पे देख लो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ पूरे का होल अपान टू, दिखाई दिया तो देख लो एक बार, पूरे का whole upon two D one square Z one Y one का स्क्वायर है ना, और ये डी टू टाइम के साथ में जेड टू और वाई टू का होल स्क्वायर है ना, और पूरे का होल स्क्वायर, मतलब ये कंडीशन पूरे का होल स्क्वायर नहीं, पूरे का वन अपान टू, ये कंडीशन हो जाएगा। तो इसको हम फिर से इस तरीके से लिख देते हैं, ये अब दिखाई दिया। तो इसको हम आगे स्टेप में क्या लिखेंगे, इनको कंक्लूड कर लेते हैं। तो, आ, कंक्लूड करने पर आगे के स्टेप को हम लिख सकते हैं D x y equal to के साथ under root D one square है ना, डी वन स्क्वायर, और इसको लिख सकते हैं x one Y one plus D two square x two Y two. तो ये केस हमारा हो जाएगा metric space is a, is a metric space किस पर, ऑन कैपिटल एक्स। ये जो स्क्वायर है ना, इसको चाहे डी वन टाइम के साथ स्क्वायर लिखो या स्क्वायर इसको हटा ही दो, या अब लिखो D one square Z one Y one plus D two Z two, sorry D two square लिखना है, जेड टू वाई टू का स्क्वायर नहीं, D two square Z two Y two power one by two. फिर से एक बार देखो, D one square x one Z one plus D two square x two Z two का power whole one point two plus D one square Z one Y one है ना, plus D two square Z two Y two, समझ में आ रही बात, और पावर क्या है वन अपॉन टू। तो इस केस में <clears throat> हमने जब इसको कंक्लूड किया, कंक्लूजन कैसे किया, इसके पूरे कंक्लूड किया, इस इन सारे स्टेप को लेके जब हमने कंक्लूड किया, इस, इस स्टेप को लेके, इस स्टेप को लेके जब कंक्लूड किया तो हमारे पास ये केस आया डी एक्स वाई, और ये ट्रिंगल इनइक्वालिटी से it can be written as in the form of D one square x one Y one, right, क्योंकि एक्स वन वाई वन का केस ये केस हो जाएगा, ट्रिंगल में जेड हमने लिया है, जेड वन का केस हो जाएगा, प्लस डी टू स्क्वायर, और इसको क्या लिख सकते हैं एक्स टू वाई टू। तो ये क्या हो जाएगा, METRIC SPACE होगा ऑन कैपिटल एक्स पर, है ना, और यही हमको क्या करना था, प्रूफ करना था। तो इस तरीके से हमने देखा कि मैट्रिक के चारों प्रॉपर्टी, चाहे वो मैट्रिक की फर्स्ट प्रॉपर्टी हो, मेट्रिक का सेकेंड वाला प्रॉपर्टी हो, जहाँ पे दिया था d x y equal to zero, ये केस था, चाहे फर्स्ट प्रॉपर्टी हो d x y greater than zero, चाहे मेट्रिक का थर्ड प्रॉपर्टी हो सिमेट्रिक वाला d x y equal to d y x, और चाहे मेट्रिक का फोर्थ प्रॉपर्टी हो क्या था d x y less than or equal to d x z plus d z y. इन चारों प्रॉपर्टीज को हमने यूज किया इस थ्योरम में और फाइनली हमने इसको यहाँ तक प्रूफ किया। तो इस तरीके से हमने देखा कि METRIC SPACE को कैसे थ्योरम को प्रूफ करते हैं। ये थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के lecture में यहीं तक। नेक्स्ट वीडियो में जब हम आएंगे तो नए थ्योरम और नए कॉन्सेप्ट क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, bye bye.